तो guys finally Alita the Battle Angel release कर दिया गया एंड आप ये मूवी किसी भी सिनेमा हॉल में देख सकते हैं। लेकिन आखिर क्यों आप ये मूवी देखोगे क्यों? तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही फैक्ट्स और इन्फॉर्मेशन दूंगा जिसकी वजह से आपको ये मूवी जरूर देखनी चाहिए। सबसे पहले तो अगर आपने इस मूवी का नाम भी नहीं सुना है तो मैं कह दूं यार आप साईफाई मूवी के फैन नहीं हो, क्योंकि जिनको भी साईफाई मूवी पसंद है वो तो इस मूवी का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। वहीं जो लोग जापानीज एनिमे और मांगा पढ़ते हैं उनको alita the battle angel के बारे में पता होगा। जब से इसका ट्रेलर आया था तो सारे व्यूअर्स यही पूछ रहे थे कि आखिर alita की आंखें इतनी बड़ी क्यों हैं। मोस्ट प्रोबेबली आप सबको पता ही होगा कि कैरेक्टर्स की आंखें बड़ी कहाँ होती हैं, जापानीज एनिमे और मांगा में। जी हाँ, ये मूवी नाइनटीन नाइंटी के मांगा सीरीज गानमू पे बेस्ड है जिसे युकितो किशिरो ने लिखा था। Then बाद में इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया और इसका नाम पड़ा battle angel alita. और इस मांगा के वर्ल्ड वाइड रिलीज करने के बाद ये कैरेक्टर बहुत पॉपुलर हो गई। सो जो लोग alita के लुक्स और अपीयरेंस पे क्वेश्चन कर रहे थे उनके लिए बता दूं कि इस कैरेक्टर का लुक बिल्कुल मांगा एक्यूरेट है। वैसे लाइव एक्शन मूवी से पहले इस पे एनिमेटेड मूवी बन चुकी है जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बहुत लोगों को ये भी नहीं पता होगा कि इस मूवी को बनाने में लगभग बीस साल लग गए। अब कई लोग बोलेंगे कि बीस साल कुछ ज्यादा नहीं हो गए, तो मेरी पूरी बात तो सुन लो। तो जैसे बाकी लोग मांगा पढ़ते हैं वैसे ही जेम्स कैमरॉन ने भी ये मांगा पढ़ा। अब कई लोगों को ये पता नहीं होगा कि मांगा आखिर होता क्या है, तो सिंपली आप ऐसा समझ लो कि जापानीज कॉमिक बुक्स को मांगा बोलते हैं। तो पहली बार पढ़ने के बाद ही जेम्स कैमरॉन ने ये डिसाइड कर लिया था कि वो इस कैरेक्टर पे मूवी बनाएंगे। यहाँ तक कि उन्होंने मूवी के लिए वेबसाइट भी रजिस्टर कर लिया था एंड ट्वेंटी सेंचुरी फॉक्स ने मूवी के राइट्स भी खरीद लिए थे, वो भी बीस साल पहले ही। जेम्स ने स्क्रिप्ट पे काम करना भी स्टार्ट कर दिया, लेकिन वो कभी स्क्रिप्ट पूरा नहीं कर पाए। एंड हम सबको पता ही है क्यों, क्योंकि वो अवतार पे काम कर रहे थे एंड अवतार के प्रोजेक्ट में उन्हें कई साल लग गए, जिसके कारण उनको कभी alita का स्क्रिप्ट कंप्लीट करने का टाइम ही नहीं मिला। Then अभी भी वो अवतार के सीक्वल में बिजी है, सो इसलिए उन्होंने रॉबर्ट रॉड्रिगस को हायर किया ताकि वो ये मूवी कंप्लीट कर सकें। अब कई लोग यहाँ पे ये भी बोलेंगे कि यार ट्रेलर में तो लिखा है कि from the makers of Avatar and Terminator, from James Cameron, तो ऐसा क्यों? उन्होंने भले ही मूवी डायरेक्ट नहीं किया है बट प्रोड्यूस तो जेम्स कैमरॉन ही कर रहे हैं। तो एक तरह से इस मूवी बीस साल से अंडर प्रोडक्शन में थी। मूवी को इतना डिले होने का रीजन मूवी के स्पेशल इफेक्ट्स और सी जी आई को भी बोला जा रहा है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग मूवी शूट करने के लिए कुछ नई टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट भी करना पड़ा एंड साथ ही कई डिजिटल आर्टिस्ट ने इस मूवी के लिए दो साल से ऊपर सिर्फ कॉन्सेप्ट आर्ट डिजाइन किए। जेम्स कैमरॉन इस मूवी को परफेक्ट चाहते थे, इसलिए उन्होंने उसे प्रॉपर टाइम भी दिया। यहाँ भी उस टेक्नोलॉजी का यूज किया गया जिस टेक्नोलॉजी का यूज अवतार की मेकिंग में किया गया था, जहाँ एक्टर्स के फेशियल एक्सप्रेशन को कैप्चर किया जाता है और एक थ्री डी मॉडल पे डाला जाता है। इसलिए आप जो कैरेक्टर स्क्रीन पे देखते हैं वो एक सौ दस परसेंट सी जी आई कैरेक्टर है। मैं एक बिहाइंड the scene की वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जरूर देखना। चलो अब बहुत बात हो गई जेम्स कैमरॉन और alita के कैरेक्टर को लेकर, थोड़ा मूवी के डायरेक्टर रॉबर्ट रॉड्रिगस का जिक्र भी हो जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं जेम्स कैमरॉन की वजह से मूवी का डायरेक्टर ही कहीं दब के रह गया है। रॉबर्ट रॉड्रिगेज ने ये मूवी डायरेक्ट तो किया ही है, साथ ही लिखा भी है। Then वो यहीं पे नहीं रुके, उनका involvement editing, sound design, cinematography, visual जैसे और कई चीजों में भी रहा एंड इसी की वजह से उन्हें वन मैन क्रू का टाइटल दिया गया। इससे पहले उन्होंने स्पाई किड्स की series Once Upon a Time in Mexico और सिन सिटी जैसी मूवीज भी डायरेक्ट की हैं। एंड जब ये मूवी रिलीज हो गई तो ये देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि ये कैसी रहती है। एंड सच कहूँ तो एनिमे से मूवी अडेप्ट करने पे ये सबसे ज्यादा जस्टिस कर रही है। एंड मे बी फ्यूचर में इसी मूवी के वजह से एनिमे पे बेस्ड मूवीज ज्यादा बनेंगी, क्योंकि इससे पहले जितने भी मूवीज एनिमे पे बेस्ड थे वो सारे बहुत ही बेकार थे, चाहे वो ड्रैगन बॉल जी की मूवी हो या फिर डेथ नोट पे बेस्ड। सो एक तरह से ये मूवी एनिमे और मांगा पे बेस्ड मूवी के लिए रिवॉल्यूशन है, जिसे हम सबको जरूर देखना चाहिए। अगर आपने ये मूवी देख ली है तो हमें कमेंट में बताइए कि आपको कैसी लगी। अगर नहीं देखा तो यार जरूर देखना। होप सो कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करो और शेयर करो एंड ऐसी ही और कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi be nerd.